Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको टू थ्री ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी Frock बनाना सिखा रहे हैं, जिसको आप आसानी से घर पर बना सकते हैं। आप देख सकते हैं इसके आर्म होल की और नेक की फिटिंग भी कितनी प्यारी आ रही है। इसमें हमने वन मीटर फैब्रिक यूज़ किया है। नीचे की साइड भी हमने इसमें frill के ऊपर पाइपिंग लगा दी है। ये दो पीस हमने ले लिए हैं Frock के लिए, जिसकी लेंथ सेवनटीन इंच है और चौड़ाई में ये ट्वेंटी इंच है। अब हम इसको ऐसे उठाते हैं और डबल कर लेते हैं। फोर लेयर यहाँ पर हमारी हो गई हैं। शोल्डर हमें इसका फोर पॉइंट फाइव इंच रखना है और आर्म होल की लेंथ हमें इसकी फाइव पॉइंट फाइव इंच रखनी है। ऐसे करते हुए हम इस पर सीधा निशान लगा लेते हैं। चेस्ट हमें यहाँ से इसकी सेवन इंच रखनी है। ऐसे चकोर निशान लगा लेते हैं और आर्म होल में हम अपने गोलाई कर लेते हैं। वेस्ट लाइन हमें इसकी फाइव इंच रखनी है। ऐसे हम निशान लगा देते हैं और वेस्ट इसकी सिक्स पॉइंट फाइव इंच रखनी है। अब इस जगह से हम नीचे तक इसको निशान को मिला देते हैं। यहाँ से हल्की सी हमें इसमें गोलाई कर देनी है। नीचे का घेरा हमें वन पॉइंट फाइव इंच का गोलाई में निशान लगा लेना है। नेक की चौड़ाई हमें टू इंच रखनी है और लेंथ में इसको थ्री पॉइंट फाइव इंच रखना है। अब हम इसमें गोलाई कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इसका बैक नेक और फ्रंट नेक हम बराबर बनाएंगे। अब हम इसको cutting कर लेते हैं। साइड से भी हमें इसको इतना ही cutting कर लेना है। यहाँ से हमें हल्का सा ढालदार शोल्डर पर से cutting करना है, क्योंकि शोल्डर हमारे ढालदार होते हैं। अब हम इसका नेक भी cutting कर लेते हैं। ये देखिए, नेक भी इसका cutting हो गया है। अब हम एक पीस को अलग कर देते हैं और एक पीस में से बैक नेक थ्री इंच तक खोल सकते हैं हम। यहाँ पर ये हमने पट्टी ली है जिसकी चौड़ाई टू इंच है और लेंथ में ये फोर इंच है। इसको हम बीच से cutting कर लेते हैं और यहाँ पर रखकर हमें इसको लगानी है। दो frill ये हमने नीचे घेरे में लगाने के लिए ले लिए हैं, जिसकी लेंथ सिक्स इंच है और चौड़ाई में ये फोर्टी इंच है। ये दोनों frill सेम लेंथ के हैं और सेम चौड़ाई के हैं। इसको एक साइड से हमें फोल्ड करना है और एक साइड में हमें ऐसे करते हुए इसमें बॉक्स प्लेट डाल देनी है। ऐसे करते हुए हमें दोनों घेरों में प्लेट्स डालनी है। ये नेक के लिए हमने एक frill लिया है जिसकी चौड़ाई टू इंच है और लेंथ में ये थर्टी सिक्स इंच है। इसको हमें डबल करना है और इसके ऊपर सिलाई लगाकर इसमें हमें चुन्नटें डालनी है। ये हमने रेब की पाइपिंग ली है जिसकी चौड़ाई वन पॉइंट फाइव इंच है आर्म होल में और नेक में लगाने के लिए।
अब हम बैक नेक तैयार करते हैं अपना, जो हमने पट्टी कटिंग की हुई है वो नेक पर ऐसे रखते हैं और फिर दूसरी साइड को मशीन को कर लेते हैं। ये देखिए हमने दूसरी साइड को पलट लिया है। अब बीच में हमें इसके हल्का सा कट लगाना है। कट लगाते समय ध्यान रखें कि आपकी सिलाई कटे नहीं। अब सब फैब्रिक हमें इसी पट्टी के नीचे की साइड को करते हुए इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा लेनी है, जिससे ये अच्छी तरीके से सेट हो जाता है और मोड़ने में इसको परेशानी नहीं होती है। अब हमें इसको अंदर की साइड को फोल्ड करना है और इसके किनारे पर सिलाई लगानी है। इस तरीके से आप किसी भी चीज़ में पट्टी लगाकर पलट सकती हैं, आपकी शेप बहुत ज़्यादा प्यारी आएगी। अब ये नेक का हमारा फ्रिल है, इसको हम डबल करके बड़ी सिलाई करते हुए मशीन की इस पर लगा लेते हैं, ताकि जब हम इसमें चुन्नटें डालें तो हमें परेशानी ना हो। अब हम इसमें ऐसे करते हुए बारीक बारीक सी चुन्नटें बराबर बराबर डाल लेते हैं। फ्रेंड्स, ये फ्रिल हम सिर्फ फ्रंट नेक पर लगाएंगे, बैक नेक पर नहीं लगाएंगे। ऐसे करते हुए हमें अपने पूरे फ्रिल में चुन्नटें डालकर इसको तैयार कर लेना है। ये देख सकते हैं आप, हमारी चुन्नटें डलकर तैयार हो गई हैं और कितना प्यारा सा ये फ्रिल बैठ गया है। अब हमें इसको फ्रंट के नेक पर रखना है और इसको सिलाई लगाकर सेट कर देना है। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब हम इस पीस को फ्रिल हमने लगा ली है, फ्रंट के पीस को डबल कर लेते हैं और फ्रंट आर्म होल में हल्की सी गहराई कर देते हैं, जिससे आर्म होल की शेप बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। ये आर्म होल हमने कटिंग कर दिया है। अब हम दोनों पीस के शोल्डर पर सिलाई लगा देते हैं। फ्रंट शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, इससे जब हम साइड में स्लीव्स या नेक में पाइपिंग वगैरह लगाते हैं तो ये साइड से उधड़ते नहीं हैं। अब हम इसकी नेक की पाइपिंग लगा रहे हैं, जो कि हमें बैक नेक से शुरू करनी है और पाइपिंग को हमें बैक साइड पर रखना है और फ्रंट साइड को पलटना है। पाइपिंग बैक साइड से लगाकर फ्रंट साइड को जब हम पलटते हैं तो उसमें फिनिशिंग बहुत ज़्यादा आती है। पाइपिंग को हल्का हल्का सा हमें सब जगह से खींचना है और ध्यान करते हुए अंदर की सिलाई बिल्कुल बराबर लेनी है। ये पाइपिंग हमने लगा दी है। अब दो बार हम इसको फोल्ड करते हैं और जो अंदर की सिलाई पाइपिंग लगाने के लिए हमने लगाई है उस सब सिलाई को हमें इसी के नीचे की साइड दाब देना है, जिससे इसमें फिनिशिंग बहुत ज़्यादा आती है। पाइपिंग को फोल्ड करते हुए सभी नीचे की सिलाई हम इसके नीचे दाब देते हैं और फ्रिल का सारा फैब्रिक भी अंदर की साइड का इसी पाइपिंग के नीचे चला जाता है। ये देख सकते हैं पाइपिंग की शेप हमारी कितनी प्यारी सी आ रही है।
ऐसे ही हमने पूरे नेक में अपने पाइपिंग लगाकर इसको तैयार कर लिया है। अब हम आर्म होल की पाइपिंग लगाते हैं। फ्रेंड्स, आर्म होल की पाइपिंग भी हमें बैक साइड पर रखनी है और फ्रंट साइड पर पलटनी है और अंदर का फैब्रिक सिलाई का इसमें हमें बिल्कुल बराबर रख लेना चाहिए। धीरे धीरे करते हुए पाइपिंग लगानी चाहिए। जब अंदर का फैब्रिक हमारा बराबर होता है तो हमारी पाइपिंग की ऊपर की शेप बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। एक्स्ट्रा फैब्रिक हम कट कर देते हैं और इसको भी हमें दो बार फोल्ड करना है। अंदर का फैब्रिक हमें इसका कट नहीं करना है, जिससे ये पाइपिंग की में फिनिशिंग बहुत ज़्यादा आती है। पाइपिंग हमारी टाइट सी हो जाती है। फ्रेंड्स, पाइपिंग लगाते समय ध्यान रखें, जब आप पाइपिंग कट कर रहे हों तो वो पाइपिंग हमारी फुल रेब की होनी चाहिए, तभी हमारी पाइपिंग की शेप अच्छी आती है। ये देखिए, पाइपिंग हमारी लग कर तैयार हो गई है। इस साइड के आर्म होल में भी हमें ऐसे ही पाइपिंग को अपनी लगा लेना है। ये हमने दोनों साइड की पाइपिंग लगाकर तैयार कर ली है। अब ये नीचे का घेरे का हमारा फ्रिल है, इसको हम बारीक सा नीचे की साइड से फोल्ड कर लेते हैं। बैक साइड का फ्रिल भी हमें ऐसे ही बारीक सा फोल्ड करना है और फ्रंट साइड का फ्रिल भी हम ऐसे ही बारीक फोल्ड कर लेते हैं। अब हमें इसमें बॉक्स प्लेट डालनी है। एक प्लेट हम अपनी साइड को डालते हैं और एक प्लेट दूसरी साइड को डालते हैं। चौड़ाई आप इसमें एक से सवा इंच तक, डेढ़ इंच तक ले सकते हैं प्लेट्स में। बारीक बारीक सी प्लेट हमें यहाँ पर डालनी है। चौड़ाई में ज़रूरत से ज़्यादा प्लेट हमें नहीं लेनी है। ऐसे ही हमने अपने पूरे फ्रिल में चुन्नटें डालकर तैयार कर लिया है। अब हम Frock को और फ्रिल को एक साथ जोड़ देते हैं। चुन्नटों को सेट करते हुए हमें इसके ऊपर सिलाई लगानी है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, फ्रिल हमारी लगकर तैयार हो गई है और प्लेट्स भी आप देख सकते हैं इसमें कितनी प्यारी सी आई है। अब हमने ये एक इंच की सीधी पट्टी ली है, इसको हमें फ्रिल के ऊपर रखना है और आधा Frock के ऊपर रखना है। सिलाई हमें नीचे की इसी पट्टी के नीचे कर देनी है। ये देखिए हमारी कितनी प्यारी सी ये पाइपिंग लग रही है। नीचे की साइड की हमने सब सिलाई इसी के नीचे दाब दी है। अब दूसरी साइड से भी हमें इसको फोल्ड करना है। इस साइड से भी हम इसको फोल्ड कर लेते हैं और जितनी नेक की पाइपिंग की चौड़ाई है और आर्म होल की पाइपिंग की चौड़ाई है, इतनी ही पाइपिंग की चौड़ाई हमें यहाँ पर इसमें कर देनी है। आप चाहे तो ये पाइपिंग बैक साइड पर लगा सकते हैं, नहीं तो बैक साइड पर ऐसे ही रहने दे सकते हैं।
ये हमारी पाइपिंग बनकर तैयार हो गई है। बैक साइड में भी हम सेम इसी तरीके से पाइपिंग लगाकर तैयार कर लेते हैं। अब ये Frock तैयार हो गई है, इसमें साइड की फिटिंग हम लगा देते हैं। फ्रंट साइड की फिटिंग आप अपनी बेबी का मेजरमेंट लेकर उसके हिसाब से भी लगा सकते हैं, थोड़ी सी कम या ज़्यादा। ऐसे ही हमें दूसरी साइड की फिटिंग की सिलाई लगाकर इसको तैयार कर लेना है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितनी प्यारी सी हमारी ये सिंपल सी Frock बनकर बहुत आसानी से तैयार हो गई है। आर्म होल की शेप भी देख सकते हैं और नेक भी देख सकते हैं, इसका प्यारा सा फ्रिल वाला बनकर तैयार हो गया है। यहाँ पर हमें इसमें चार बटन लगाने हैं। नीचे की साइड भी की पाइपिंग भी आप देख सकते हैं, कितनी प्यारी सी फ्रिल की इसकी शेप बैठ गई है। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए और प्यारे प्यारे से डिज़ाइन लेकर आएंगे। तब तक के लिए बाय बाय।